रुक करेंगे इस बीच आ रही एक और बड़ी खबर की ओर। आपको बता दें, CORONA से जुड़ी इस वक्त की बेहद बड़ी खबर आ रही है। ये बड़ी खबर, HARYANA में CORONA मरीजों की संख्या 110 पहुंच गई है। प्रदेश में उनासी एक्टिव हैं CORONA के मामले। BHIWANI में दो JAMATI CORONA पॉजिटिव पाए गए हैं। CORONA से जुड़ी बड़ी खबर तो बता दें आपको, सबसे ज्यादा पलवल में भी इस तरीके के मामले सामने आए हैं और प्रदेश में उनासी एक्टिव है CORONA के मामले। ये इस वक्त की बड़ी खबर, BHIWANI में दो JAMATI CORONA पॉजिटिव पाए गए हैं जो कि दिल्ली के मरकज से आए हुए थे। और HARYANA में CORONA मरीजों की संख्या जो है वो 110 पहुंच गई है। देखिए आंकड़ा जो है वो 110 तक यहाँ पहुंच गया है। संकेत यहाँ पर HARYANA के लिए अच्छे नहीं है और जैसा कि सख्त हिदायत यहाँ पर दी गई है उसके बावजूद भी लगातार, जी हाँ लगातार इस तरीके के मामले बढ़ रहे हैं और बावजूद इसके लोगों से सहयोग की अपील की जा रही है। ये इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दें आ रही है, CORONA से जुड़ी ये बेहद ज्यादा महत्वपूर्ण खबर। तो HARYANA में CORONA मरीजों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। लोगों से ये कहा जा रहा, अपील की जा रही है कि आपको सार्वजनिक स्थानों पर नहीं जाना है और अगर आपको लगता है कि आपके आसपास कोई CORONA पॉजिटिव शख्स है या उसको लक्षण है CORONA बीमारी से जुड़े या वायरस से जुड़े, तो फिर आपको इसकी इत्तला आपको देनी है। और अगर आपकी ट्रैवल हिस्ट्री ऐसी रही है कि आप फॉरेन कंट्री से आप ट्रैवल करके आए हैं तो आपको सेल्फ क्वारंटाइन या सेल्फ आइसोलेशन में रहना है। बावजूद इसके HARYANA में सामने आए 110 संक्रमितों में आधी जो संख्या है वो उन उन तबलीगी जमातियों की है जो कि दिल्ली के निजामुद्दीन से तबलीगी जमात से होकर HARYANA में एंटर हुए थे और उनमें कई विदेशी भी शामिल हैं जो अभी भी चिन्हित नहीं हो पाए हैं, पुलिस की जांच से बाहर है अभी वो। और ऐसे में अब लगातार CORONA संक्रमितों की संख्या बढ़ती जा रही है। तो देखिए तस्वीर यहाँ पर साफ है कि ये संख्या जिस तेजी के साथ बढ़ रही है, आप ये समझ के चलिए कि जो लॉकडाउन की यहाँ पर तारीख मुकर्रर की गई है वो भी अब कहीं ना कहीं संशय भी यहाँ पर बना हुआ है। और ऐसे में आ, साफ तौर पर यह कहा गया है कि अगर स्थिति कंट्रोल में नहीं आई तो फिर कुछ सख्त फैसले जो हैं वो यहाँ पर लिए जाएंगे, जिसके लिए प्रशासन पूरी तरीके से तैयार है।
तो कोशिश यहाँ पर यह की जा रही है और बड़ी खबर भी जनता टीवी आपको लगातार अपडेट किए हुए है कि आखिरकार प्रदेश में क्या हालात CORONA संक्रमितों के बने हुए हैं, कितने मामले अब तक सामने आ चुके हैं, कितनों की संख्या जो है वो यहाँ पर बढ़ रही है, प्रशासन किस तरीके से तैयार है, सरकार की तरफ से क्या आदेश दिए गए हैं। जनता टीवी आपको पल पल की अपडेट आप तक पहुंचा रहा है। और अभी प्रेजेंट तौर पर HARYANA में CORONA संक्रमितों की संख्या 110 है। आप ये मानकर चलिए कि स्थिति बहुत गंभीर दिशा की ओर HARYANA के संदर्भ में आगे बढ़ रही है। दीपक मुटरेजा संवाददाता हमारे साथ जुड़ गए हैं ज्यादा जानकारी के साथ। दीपक, पूरे HARYANA में संक्रमितों की संख्या 110, BHIWANI की बात की जाए तो दो जो नए मामले सामने आए हैं उनमें वो JAMATI शामिल है जो कि दिल्ली के मरकज से आए थे। इधर संकेत अच्छे नहीं है HARYANA के लिए ये।
जी बिल्कुल। जी बिल्कुल, आपको बता दूं कि जिस प्रकार से BHIWANI के अंदर जो मामले बढ़े थे वो दो जमातियों के बढ़े थे। दो JAMATI जो है वो CORONA पॉजिटिव पाए गए हैं। उनका इलाज BHIWANI के चौधरी बंसीलाल सामान्य हॉस्पिटल के अंदर किया जा रहा है।
जी
इस प्रकार से डॉक्टरों का कहना है कि पहले से उनका जो है, उनके जो हालात है वो पहले से उनमें सुधार भी पहले से देखा जा रहा है।
हम्म दीपक, हालांकि अभी फिलहाल कई ऐसे लोग हैं जो कि अभी भी छिपे हुए हैं या फिर वो अभी सामने नहीं आना चाहते हैं, ऐसे में प्रशासन की तरफ से भी इन लोगों को सख्त हिदायत दी गई है, जैसे कि आदेश यहाँ पर खुद प्रदेश के गृह मंत्री दे चुके हैं अनिल विज साहब।
जी बिल्कुल, आपको बता दूं कि जिस प्रकार से प्रदेश के गृह मंत्री ने भी कल जिस प्रकार से आदेश दिए थे, उसके बाद BHIWANI प्रशासन भी अलर्ट हो चुका है। हर प्रकार से कहा गया है कि जल्द से जल्द जो JAMATI है वो अपने बारे में सूचना दे ताकि उनका इलाज, अगर किसी प्रकार की कोई दिक्कत है उनकी टेस्टिंग हो सके और कोई इलाज जो है उनका वो पूर्ण रूप से किया जा सके।
हम्म दीपक, क्योंकि अभी जो प्रेजेंट हालात बने हुए हैं, जो मौजूदा स्थिति यहाँ पर बनी हुई है, उसको देखते हुए कई जगहों पर कंप्लीट लॉकडाउन कर दिया गया है, यानी जो एसेंशियल सर्विसेज हैं उसमें भी पूरी तरीके से थोड़ी राहत के साथ इसे जरूर कर दिया गया, अमल ला दिया गया है। आपके BHIWANI में फिलहाल किस तरीके के हालात हैं, कितना असर वहां पर देखने को मिल रहा है?
जी बिल्कुल, आपको बता दूं कि BHIWANI के अंदर हालात जो है वो पूर्ण रूप से लॉकडाउन की स्थिति में है, पूर्ण रूप से लॉकडाउन किया गया है। BHIWANI के जो सभी बाजार हैं वो बंद किए गए हैं। हर व्यक्ति को कहा जा रहा है कि अनावश्यक रूप से जो अनावश्यक रूप से जो जा रहे हैं वो अनावश्यक रूप से बाहर ना जाएं। अगर कोई अनावश्यक रूप से जाता भी है तो पुलिस उसके खिलाफ कार्रवाई भी कर रही है, उनके खिलाफ चालान भी काटे जा रहे हैं। BHIWANI में कई ऐसे लोग थे जो अनावश्यक रूप से घूम रहे थे, उनके खिलाफ पुलिस ने बड़ी कार्रवाई भी की है और उन्हें गिरफ्तार भी किया है।
हम्म अच्छा दीपक, क्योंकि प्रशासन द्वारा आ, किसी तरह की मुहिम चलाई जा रही है ताकि जो लोग खासकर जो निजाम दिल्ली के निजामुद्दीन स्थित मरकज से निकल कर आए थे और हो सकता है कि BHIWANI में भी कई लोग ऐसे मौजूद हों, उन उन्हें ढूंढने की यहाँ पर कोशिश की जा रही है या उन्हें चिन्हित करने की यहाँ पर कोशिश की जा रही है। अब तक कुल मिलाकर मरकज से लौटे BHIWANI में कितने केस जो हैं वो पॉजिटिव मिल चुक मिल चुके हैं?
देखिए, आपको बता दूं कि जिस प्रकार से जो CORONA पॉजिटिव BHIWANI के अंदर दो व्यक्ति आए हैं, दोनों के दोनों ही JAMATI थे, दोनों के दोनों का ही इलाज BHIWANI के चौधरी बंसीलाल सामान्य हॉस्पिटल में किया जा रहा है। आईसीयू वार्ड के अंदर दोनों के दोनों भर्ती हैं। आपको बता दूं कि छह JAMATI जो है वो BHIWANI के अंदर आए थे। हालांकि उनकी संख्या आठ थी, एक उनका ड्राइवर था और एक सहायक था। जो JAMATI थे वो केवल छह थे। छह के हिसाब से ही जो BHIWANI का प्रशासन जो है वो कार्रवाई कर रहा है। BHIWANI के पुलिस के पास भी जो आंकड़ा है वो छह का ही है।
बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया दीपक मुटरेजा इस तमाम जानकारी के लिए। तो ये जानकारी हमें BHIWANI से मिल रही थी। फिलहाल दो जो CORONA पॉजिटिव पाए गए हैं वो JAMATI हैं, जो कि दिल्ली के निजामुद्दीन स्थित मरकज से लौटे थे और CORONA पॉजिटिव पाए गए हैं। फिलहाल उन्हें इलाज पूरा दिया जा रहा है ताकि इस CORONA संक्रमण को खत्म किया जा सके। लेकिन जो हालात अभी HARYANA में बने हुए हैं वो कुछ संकेत यहाँ पर अच्छे HARYANA के लिए देते नहीं दिख रहे हैं। रुख एक और बड़ी खबर का, की ओर करेंगे। चलिए बड़ी खबर की ओर रुख कर लेते हैं। CORONA से जुड़ी एक और बड़ी खबर यहां पर सामने आ रही है। बता दें आपको ये इस वक्त की बेहद बड़ी खबर, जींद में नौ लोग, आठ लोग पाए गए हैं CORONA पॉजिटिव। जी हाँ, ये बड़ी खबर, जींद में एक JAMATI CORONA पॉजिटिव पाया गया है। तो अभी पांच लोगों की रिपोर्ट लेकिन आना, देखिए पांच लोगों की रिपोर्ट आना बाकी है CORONA से जुड़ी इस वक्त की बेहद बड़ी और अहम खबर। जींद में नौ लोगों की CORONA जांच रिपोर्ट आ चुकी है, जिनमें से आठ लोग नेगेटिव पाए गए हैं। आठ लोगों की जो रिपोर्ट है वो नेगेटिव जो है वो पाई गई है। बता दें आपको ये इस वक्त की बेहद बड़ी खबर आ रही है। अभी पांच लोगों की रिपोर्ट आनी हालांकि अभी बाकी है। तो CORONA से जुड़ी है बड़ी बेहद अहम खबर हम आपको बता रहे हैं। जींद में नौ लोगों की CORONA रिपोर्ट आई है, जिनमें से आठ लोग जो हैं वो CORONA नेगेटिव पाए गए हैं। एक JAMATI CORONA पॉजिटिव पाया गया है। तो बता दें आपको ये नौ जो दिल्ली की तबलीगी जमात से लोग वापस आए थे उनमें से एक CORONA पॉजिटिव पाया गया है, जबकि आठ लोगों की रिपोर्ट नेगेटिव आई है। जिनमें नौ लोगों की CORONA रिपोर्ट आई है। ये इस वक्त की बड़ी खबर, आठ लोग CORONA नेगेटिव पाए गए हैं। ये बेहद बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। तो आठ लोग CORONA नेगेटिव पाए गए, लेकिन इनमें से एक JAMATI CORONA पॉजिटिव पाया गया है। ये इस वक्त की बेहद बड़ी खबर आपको बता दें। देखिए एक सौ दस पूरे HARYANA में जो है वो CORONA पॉजिटिव मामले सामने आए हैं। उनमें अगर अलग अलग शहरों की यहाँ पर बात की जाए, HARYANA में अलग अलग जिलों की यहाँ पर बात की जाए तो दिक्कत यहाँ पर यह है, स्थिति यहाँ पर यह है कि आधे से ज्यादा ये वो लोग हैं जो कि दिल्ली की तबलीगी जमात से होकर वापस यहां पर लौटे थे, जिनमें CORONA पॉजिटिव के लक्षण जो है वो CORONA पॉजिटिव की रिपोर्ट जो है वो पाई गई है और कईयों को आइसोलेशन में, क्वारंटाइन में भेज दिया गया है। ये देखिए, ये बेहद बड़ी खबर यहाँ पर और प्रशासन पूरी तरीके से अलर्ट यहाँ पर बना हुआ है। कोशिश यहाँ पर ये की जा रही है कि प्रत्येक जो तबलीगी है, जो तबलीगी जमात से आए हैं, उन्हें चिन्हित कर उन्हें क्वारंटाइन सेंटर में भेजा जाए और इसीलिए प्रशासन की तरफ से भी लगातार ये ऐलान किया गया है कि जो JAMATI, खासकर वो लोग जो कि तबलीगी जमात से होकर आए हैं, वो अपने आप ही इन क्वारंटाइन सेंटर में संपर्क करें, अधिकारियों को, प्रशासनिक अधिकारियों को संपर्क करें, नहीं तो 8 अप्रैल के बाद ऐसे लोगों में अगर लक्षण पाए गए और इनकी ट्रैवल हिस्ट्री तबलीगी जमात से हुई तो फिर इन पर कार्रवाई होगी। इसके सख्त आदेश प्रदेश के गृह मंत्री अनिल विज की तरफ से भी दिए जा चुके हैं। ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। तो CORONA से इस जंग में हर कोई यहाँ पर साथ दे रहा है। और एक और बड़ी खबर आपको बता दें, CORONA से बड़ी खबर, CORONA से जुड़ी बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। कैथल में एक JAMATI CORONA पॉजिटिव पाया गया है। तो कैथल से जमात में गए थे 4 लोग, बाकी 3 की रिपोर्ट नेगेटिव आई है, लेकिन एक जनाब की रिपोर्ट जो है पॉजिटिव आई है। संपर्क में आए 10 लोगों को भी क्वारंटाइन किया गया है। CORONA से जुड़ी ये अब तक की यहां पर बड़ी खबर, HARYANA में कैथल में एक JAMATI CORONA पॉजिटिव पाया गया है। बता दें कैथल से जमात में गए थे 4 लोग, 3 लोगों की रिपोर्ट तो नेगेटिव आई है, लेकिन इनमें से एक शख्स है जिसकी रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। अनिल चौधरी संवाददाता हमारे साथ जुड़ गए हैं ज्यादा जानकारी के साथ। अनिल, अभी जो जानकारी यहाँ पर मिल पा रही है, 4 वो लोग जो कि दिल्ली की तबलीगी जमात से आए थे, उनमें से 3 की तो नेगेटिव रिपोर्ट आई है, लेकिन एक पॉजिटिव आए है। यानी अगर देखा जाए तो हर दिन HARYANA में खासकर संक्रमितों की संख्या में इजाफा होता जा रहा है धीरे धीरे करके।
जी बिल्कुल, ये प्रतिदिन जो है इजाफा होता जा रहा है। कैथल की अगर बात करें, कैथल के अंदर जो है टोटल चार जो ऐसे लोग थे।
जी।
से लौट के आए थे। प्रशासन ने को अपने आइसोलेशन वार्ड में भर्ती कर उनकी जो रिपोर्ट है जांच के लिए भेजी थी, उनमें से जो तीन की रिपोर्ट है नेगेटिव आई है और एक की रिपोर्ट पॉजिटिव आने के बाद जो है प्रशासन ने पूरे एरिया है और वहां को जो उस एरिया को जो है कंटेनमेंट जोन जो है घोषित कर दिया है। इसके अलावा अगर बात करें पॉजिटिव रिपोर्ट आने के बाद जो है प्रशासन के द्वारा लगातार सख्ती बरती जा रही है। जहां चौक है या जहां भी चौराहे के ऊपर जो है पुलिस खड़ी हुई है और हर आने जाने वाले से पूछ रही है। और अगर इसकी पूरे इसकी बात करें तो इसके अंदर जो टोटल है हमारे पास अभी तक छियालीस जो मरीज है संदिग्ध जो है अस्पताल के अंदर भर्ती हुए थे। जिला अस्पताल के द्वारा है पैंतीस जो लोग हैं उनकी रिपोर्ट जांच के लिए भेजी थी, जिसमें से बत्तीस की रिपोर्ट जो है वो नेगेटिव आ चुकी है और एक जो है पॉजिटिव है और दो अभी जो रिपोर्ट है वो आना बाकी है। जी।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया इस तमाम जानकारी के लिए अनिल। तो कुल मिलाकर कोशिश आपको ये करनी है कि आप लोगों को घर में रहना है और इस बीमारी से लड़ना भी है।